आपके फ़ोन में IP Rating है तो उसका मतलब ये नहीं कि आपका फ़ोन Waterproof हो गया। मतलब कि IP Rating के अंदर जो पहली रेटिंग होती है ना, वो बताती है कि डस्ट पार्टिकल जाएँगे कि नहीं जाएँगे। और अक्सर आपने एक्स देखा है, एक्स का मतलब है कि इसका डेटा ही अवेलेबल नहीं है। लेकिन जब IP5 होता है तो छोटे मोटी डस्ट से तो बचा सकता है, लेकिन डस्ट प्रूफ ये बिल्कुल नहीं होता। और जब तक सिक्स ना लिखा जाए तभी आप ये समझ सकते हैं कि जो प्रॉपर डस्ट प्रूफिंग होती है ना, वो देखने को मिलती है। लेकिन वही सेकंड डिजिट पर आए तो जैसे I P sixty three, sixty five ये सब हो गए, तो आप समझ सकते हैं थ्री नंबर होता है ना, वो ये बताता है कि फोन के अंदर नॉर्मल स्प्लैश रेसिस्टेंस से थोड़ा बहुत दो चार बूंद पानी गिर गई तो सर्वाइव कर जाएगा, लेकिन फोर के अंदर कोई Waterproofing देखने को नहीं मिल रही। फोर का मतलब है कि फोन थोड़ा बहुत स्प्लैशेस वगैरह चले गए, उससे थोड़ा फोन बचा सकता है। और फाइव का मतलब ये कि किसी पावरफुल जेट से अगर पानी स्प्रे हो गया तो फोन थोड़ा बहुत बचा लेगा। लेकिन जो प्रॉपर Waterproofing होती है ना, वो सेवन में होती है, यानी कि IP67 के अंदर, जिसके अंदर एक मीटर तक भी अगर मैंने फोन को डुबो दिया ना, तब भी पानी उसके अंदर नहीं जाएगा। और उसे ही मैं एक्चुअली मैं असली Waterproofing कहता हूं।